Hello friends, Prem the kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ केले से बनने वाली बहुत ही आसान और इंस्टेंट मिठाई। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो हमने यहाँ पर तीन केले लिए हैं और उन केलों को हम अच्छे से छील लेंगे। छीलने के बाद में हम यहाँ पर मिक्सी का जार लेंगे और मिक्सी के जार में उसके छोटे छोटे टुकड़े कर कर हम उसमें डाल देंगे। डालने के बाद में ध्यान रहे कि हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद में इस, इसको रोक रोक कर हम चलाएँगे मिक्सी को। एक साथ हमें मिक्सी को नहीं चलाना है और हमें देखिए एक फाइन सा पेस्ट बना लेना है। तो हमारी केले हैं जो अच्छे से पिस कर तैयार हो चुकी है। उसके बाद हमने यहाँ पर डेढ़ सौ ग्राम के जितना गुड़ लिया है। आप चाहें तो चीनी भी ले सकते हैं, यदि गुड़ खाना पसंद नहीं करते तो। तो मैं यहाँ पर गुड़ ले रही हूँ और गुड़ को हम एक बर्तन में डाल लेंगे। बर्तन में डालने के बाद में हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर रख देंगे, जिससे कि हमारा गुड़ है जो अच्छे से पिघल जाए। तो देखिए हमें इस गुड़ को अच्छे से मेल्ट करना है तो हम इसको साइड में रख देंगे चार पाँच मिनट के लिए। अब यहाँ पर हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में मैंने छोटे चम्मच तीन घी लिए हैं और इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। गर्म करने के बाद में मैंने यहाँ पर एक कटोरी कुट्टू का आटा लिया है। आप चाहे तो गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं या फिर बेसन भी ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ कुट्टू का आटा इसलिए ले रही हूँ क्योंकि हम इसको व्रत में भी खा सकते हैं। यदि हमारा कोई फास्ट है तो हम इस मिठाई को हम खा सकते हैं। आटे को हम व्रत में नहीं खाते तो हम इसे अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए इसमें से अच्छी सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगी है। तो हमारा जो आटा है वो भी अच्छे से भुन चुका है। आटा भुनने के बाद में जो हमने केले का पेस्ट बनाया था, उसको हम डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर आटे में केले का पेस्ट डाल दिया है और डालने के बाद में हमें इसे तीन से चार मिनट तक अच्छे से भून लेना है। और देखिए हमारा एक डो बनकर तैयार हो चुका है। तो हमें इसे इसी तरह लगातार दो तीन मिनट तक भूनना है और ध्यान रहे कि इसे चलाते रहना है क्योंकि हमने इसमें केले डाले हैं तो ये नीचे से लगेगा। अब यहाँ पर हमने जो गुड़ लिया था उसको हमने पिघला लिया है और छान लिया है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद में भी हमें इसे अच्छे से ऐसे ही चलाते रहना है दो तीन मिनट तक और अच्छे से भूनना है। तो देखिए हमारा जो मिठाई है उसने घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है तो अच्छे से बन गया है। अब यहाँ पर हम एक प्लेट ले लेंगे। आप चाहें तो इस प्लेट के घी भी लगा सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर बटर पेपर लिया है और उसके ऊपर जो हमने डो तैयार किया था उसको हम डाल लेंगे और अच्छे से फैला लेंगे। हमें इसे गरम-गरम ही फैलाना है। उसके बाद यहाँ पर हम गार्निशिंग के लिए कुछ ड्राई फ्रूट लगा देंगे। मैंने यहाँ पर बादाम के टुकड़े कर लिए हैं और काजू के भी छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं और उनको हम अच्छे से फैला देंगे। तो सभी चीज़ों को हम अच्छे से लगा देंगे।
लगाने के बाद में हम इसको अच्छे से सेट कर देंगे और पाँच मिनट फ्रिज में रख देंगे। फ्रिज में रखने से क्या है, हमारी जो मिठाई है अच्छे से सेट हो जाएगी। तो देखिए मैंने इसको पाँच मिनट फ्रिज में रख दिया था और अच्छे से सेट हो चुकी है। मैं आपको दिखा देती हूँ और देखने में भी बहुत अच्छी लग रही है। अब हम इसको कट कर लेते हैं। तो देखिए हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। आप चाहें तो कोई सा भी शेप दे सके हैं, दे सकते हैं, लेकिन मैंने इसको एक ट्रायंगल का सा शेप दिया है। तो देखिए हमारी मिठाई कितनी अच्छी लग रही है, देखने में ही बहुत अच्छी लगती है, बच्चों को बहुत पसंद आती है और एकदम चॉकलेटी फ्लावर है इसका और इसमें हमने कोई कलर नहीं डाला है और बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हुई है।